छाप तिलक सब छीनी मोसे नैना मिलाई के।
ट्रिनिटी न्यू ईयर कार्निवल 31 की नाइट होगी ब्राइट, सजेगी सुरों की महफिल, झूमेगा पूरा पटना, खाना भी होगा बेहद लजीज, बच्चों के मनोरंजन और खेल कूद के लिए भी है बहुत कुछ। इस कार्निवल में सुर संग्राम विजेता और मुंबईया सिंगरों की उतार दी है फौज। तो देर मत कीजिए, जल्दी से अपना टिकट बुक कराइए और 31 की शाम को बनाइए बेहद रंगीन।
हो जिया हो Bihar के लाला, अरे जिया तू हजार साला।
पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद संभालते नीतीश कुमार एक्शन में आ गए हैं। जैसा कि आपने सुना भी होगा कि राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में जैसे ही इस्तीफा हुआ ललन सिंह का, उसके बाद से राष्ट्रीय कार्यकारिणी ने नीतीश कुमार के नाम का प्रस्ताव किया और इसको राष्ट्रीय परिषद की बैठक में स्वीकृति भी मिल गई। उसके बाद से कई तरह की बातें सामने आई। कहा यह जाने लगा कि जो पार्टी थोड़ी कमज़ोर हुई है उसे ठीक करने में नीतीश कुमार अब उनके हाथ में कमान आने के बाद देश भर में अलग अलग जगह घूम करके पार्टी संगठन को मजबूत करेंगे। इन सारी बातों के साथ साथ एक बड़ा विवाद लंबे समय से पार्टी के भीतर चल रहा था, उस विवाद को भी शांत करने का भरसक प्रयास नीतीश कुमार ने किया है। इतना ही नहीं, नीतीश कुमार ने एक बड़ा फैसला लिया है और अध्यक्ष बनने के बाद सबसे पहला फैसला जो नीतीश कुमार का हुआ है वो फैसला काफ़ी चौंकाने वाला है, क्योंकि पार्टी के भीतर इस सीट को लेकर के और इस उम्मीदवारी को लेकर के काफ़ी कुछ चल रहा था। हमने आपको खबरों में दिखाया था कि देवेश चंद्र ठाकुर किस तरह से ये दावा ठोक करके कह रहे थे कि वो सीतामढ़ी से जनता दल यूनाइटेड के उम्मीदवार होंगे और उन्हें पार्टी की तरफ से ये ऐसा सिग्नल मिल गया है। देवेश चंद्र ठाकुर के नाम से पूरे सीतामढ़ी में हर जगह पोस्टर लगे हुए हैं और भावी उम्मीदवार के रूप में उन्हें देखा जा रहा है। दूसरी तरफ पार्टी के भीतर भी और अन्य महागठबंधन के घटक दलों के भीतर भी उनके नाम को आगे आने के बाद हंगामा चालू था। एक बैठक भी हुई थी जिसकी सूचना हमने आपको दी थी। हमने आपको बताया था कि लगभग डेढ़ दर्जन के आसपास अलग अलग राजनीतिक दल के नेता जो सीतामढ़ी से संबंध रखते हैं और उम्मीदवारी में अपने आप को भी पूरी तरह से सक्षम मानते हैं, उन सभी ने बैठ करके एक मीटिंग की थी। इस मीटिंग के बाद नीतीश कुमार को वो ज्ञापन देना था जिसको लेकर के उन्होंने ये तय किया था कि किसी भी उम्मीदवार का नाम कैसे स्पष्ट हो गया जब अब तक सीट शेयरिंग का फॉर्मूला तय नहीं हुआ है। लेकिन अब इन सारी बातों पर विराम लगा है, क्योंकि उस समय भी हमने आपको बताया था कि नीतीश कुमार ने खुद मुलाकात नहीं की, बल्कि विजय कुमार चौधरी ने उस ज्ञापन को लिया और उसके बाद से कहानी नई मोड़ ले चुकी है। आपको बता दें कि एक तरफ जहां ललन सिंह के इस्तीफे की खूब चर्चा हो रही है, वहीं दूसरी तरफ नीतीश कुमार के अध्यक्ष बनने की भी चर्चा चल रही है, तो देवेश चंद्र ठाकुर के सीतामढ़ी का उम्मीदवार बनने की चर्चा भी खूब है।
एक निजी अखबार की माने तो नई दिल्ली में विपक्षी गठबंधन के सीट शेयरिंग के समझौते अभी नहीं हुए हैं, लेकिन सीतामढ़ी संसदीय क्षेत्र से जदयू की ओर से देवेश चंद्र ठाकुर का प्रत्याशी बनना तय हो चुका है। जदयू की बैठक में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इसकी घोषणा भी कर दी है। देवेश चंद्र ठाकुर विधानसभा के, माफ़ कीजिएगा, विधान परिषद के अभी सभापति हैं और काफ़ी कहा जाता है कि मिलनसार भी हैं। सीतामढ़ी से जदयू प्रत्याशी की घोषणा से Bihar में विपक्षी गठबंधन की स्थिति भी अब स्पष्ट होने लगी है। आपको बता दें कि इन सारी परिस्थितियों को अगर देखा जाए तो एक बात साफ नज़र आ रही है कि नीतीश कुमार ने अध्यक्ष बनने के बाद जो सबसे पहला फैसला लिया है, वो फैसला कहीं ना कहीं एक तरफ जाता हुआ दिखाई दे रहा है। जब कार्यकारिणी की बैठक शुक्रवार को मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने के अध्यक्षता में चल रही थी तो संसदीय सीट जो है सीतामढ़ी, उसके प्रत्याशी की घोषणा भी कर दी। यह सीट अभी जदयू के ही कब्जे में है, जहां से सुनील कुमार पिंटू सांसद हैं। हालांकि पिछले कुछ दिनों से वो भाजपा के समर्थन में बोल रहे हैं और दरअसल पिंटू आए भी नहीं थे भाजपा को, अभी भी वो भले ही जदयू में हैं लेकिन भाजपा के साथ उनका संबंध है, किंतु पिछले संसदीय चुनाव में वो जदयू के अधिकृत प्रत्याशी के रूप में चुनाव लड़े थे। अंतिम समय में उनका टिकट फाइनल हुआ था। जदयू के सिंबल पर वे चुनाव लड़ने के बाद सांसद बने। अब भाजपा से जदयू का गठबंधन खत्म हो चुका है तो पिंटू भी अपने रास्ते निकलना शुरू कर चुके हैं। इसी सीट पर नीतीश कुमार ने देवेश चंद्र को प्रत्याशी घोषित कर दिया है। इस सीट पर देवेश चंद्र ठाकुर ने बहुत पहले ही तैयारी शुरू कर दी थी। इसको लेकर के हमने आपको जो बातें बताई वो भी आपको देखने को मिली। यानी कि इस बैठक में जो तीन फैसले हुए उसमें सबसे बड़ा फैसला तो था ही, इसके साथ साथ एक बड़े फैसले के रूप में आप देवेश चंद्र ठाकुर का सीतामढ़ी से उम्मीदवार बनना भी देख सकते हैं। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ, खबरों का सिलसिला लगातार जारी है।
हो जिया हो Bihar के लाला, अरे जिया तू हजार साला, जिया तू भोर बवाला, जिया तू हजार साला, जिया तू हजार। तनी नाची के तनी गाई के तनी नाची गाई सबके मन बहलावा रे भैया।
जगह पे श्री बालाजी रिजॉर्ट पे एक शानदार थर्टी फ़र्स्ट नाइट मनाया जा रहा है, जिसके लिए हम लोग देश विदेश जाया करते थे, मुंबई दिल्ली जाया करते थे, आज हमारे पटना में होने जा रहा है।
हाँ सोनू भैया
तो कहाँ हो पटना वासियों, लगाते हैं ना मिलके आग थर्टी फ़र्स्ट नाइट को और बनाते हैं शानदार टू फोर टू ज़ीरो। आइए मनाते हैं न्यू ईयर और बनाते हैं अपने Bihar के नए यूथ आइकॉन को, बढ़ाते हैं, सराहते हैं, आशीर्वाद देते हैं, सपोर्ट करते हैं। जय हिंद।
पनोरमा ग्रुप जो सोचता है वो करता है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।